Hello and welcome back to our channel. आप सबका स्वागत है। आज हम करेंगे एक्सरसाइज 8.4 के फिफ्थ सम का थर्ड पार्ट। तो इसमें जो हमने प्रूव करना है वो क्या है, वो है tan theta upon में one minus cot theta plus में कॉट थीटा नीचे डिनोमिनेटर में वन माइनस टेन है, is equal to हमने प्रूव करना है one plus sec theta cosec theta. तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, ये जो टेन और कॉट हैं इन सबको हम साइन कॉस में कन्वर्ट कर लेंगे। ये जो टेन थीटा है इसकी वैल्यू क्या होती है, sine theta upon cos theta. तो इसकी जगह पे हम साइन अपॉन कॉस लिख लेंगे। फिर उसके बाद डिनोमिनेटर में वन एज it is, जो कॉट है उसकी वैल्यू होती है कॉस बाय साइन, ऐसे ही वो प्लस का साइन एज it is. फिर अगेन ये जो कॉट है उसकी value cos by sine theta as it is, और फिर डिनोमिनेटर में वन माइनस ये टेन की जगह पे साइन बाय कॉस। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है वो क्या होगा, ये जो साइन बाय कॉस है ऊपर ये तो एज it is रहेगा, अपॉन में ये वाली जो दोनों टर्म्स हैं ये वन के नीचे वन है, तो हम क्या करेंगे डिनोमिनेटर्स का एलसीएम लेंगे। वन और साइन का अगर आप एलसीएम लोगे तो वो साइन थीटा ही आएगा, और साइन थीटा इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा जब आप एलसीएम लोगे, तो यहाँ पे साइन आ जाएगा माइनस में कॉस एज it is, क्योंकि उसके नीचे ऑलरेडी पहले से साइन था जो कि हमने अभी डिनोमिनेटर्स का एलसीएम लिया है। और दूसरी तरफ हमारा cos by sine as it is, upon में अगेन ये वन और कॉस का जब आप एलसीएम लोगे तो वो कॉस थीटा आएगा, और जो कॉस है वो वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा माइनस में साइन। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है उसमें भी ये जो हमारा साइन बाय कॉस है ये तो रहेगा एज it is, ये जो उसके नीचे वाली टर्म्स हैं ये वाली, इनको जब हम ऊपर लेके जाएंगे तो वो क्या हो जाएगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा। क्योंकि आपने देखा होगा कि जैसे ए अपॉन बी और फिर उसके नीचे सी अपॉन डी हो तो वो क्या बन जाता है, ए अपॉन बी इंटू में फिर वो डी अपॉन सी हो जाता है। तो वैसे ही हम यहाँ पे भी करेंगे, ये साइन ऊपर चला जाएगा और ये जो साइन माइनस कॉस है वो आ जाएगा डिनोमिनेटर में, फिर ये वाला प्लस का sign as it is, again इस तरफ भी cos by sine as it is, फिर ये वाला जो पूरा डिनोमिनेटर है वही सेम थ्योरी अप्लाई करके ये भी रेसिप्रोकल हो जाएगा, ऊपर कॉस आ जाएगा और नीचे हमारे पास क्या आ जाएगा, कॉस माइनस साइन। तो अभी हम क्या करेंगे, ये जो साइन को जब आप साइन से मल्टीप्लाई करोगे तो वो हो जाएगा साइन का स्क्वायर, तो ऊपर तो हमारे पास साइन स्क्वायर आ गया और नीचे हमारे पास डिनोमिनेटर में क्या बचा हुआ है, कॉस है एक तो, और साथ में साइन माइनस कॉस है। तो यहाँ पे हमारा कॉस थीटा था और ब्रैकेट में क्या था, साइन माइनस कॉस। उसके बाद प्लस में हमारा ऊपर कॉस स्क्वायर बनेगा, दूसरी तरफ हमारा पिछले पेज पे जो था। अभी नीचे उसमें क्या था, साइन, और ब्रैकेट में क्या था, कॉस माइनस साइन। तो अभी आपने एक स्टेप जो ध्यान से अभी करना है, जो नेक्स्ट स्टेप, इसमें साइन माइनस कॉस है, इसमें है कॉस माइनस साइन। तो इसको अगर मैं साइन माइनस कॉस बनाना चाहता हूँ तो इसमें से मीन्स नेगेटिव का साइन मीन्स माइनस वन एक तरह से बाहर कॉमन निकालेंगे तो तभी इनके साइन चेंज होंगे। जहाँ आप ऐसे कर लो कि न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर को माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दिया, वो भी सेम बात है। तो जब न्यूमिनेटर को माइनस वन से मल्टीप्लाई करोगे तो ये वाला साइन जो है वो चेंज होके क्या हो जाएगा, नेगेटिव का हो जाएगा, और नीचे माइनस वन से मल्टीप्लाई करोगे तो इनका आगे साइन चेंज हो जाएगा। तो नीचे आपका इस तरफ तो सारा सेम, अब ये जैसे मैंने बताया माइनस वन से मल्टीप्लाई करने से इसका साइन हो जाएगा चेंज, तो ये नेगेटिव हो जाएगा कॉस स्क्वायर, और डिनोमिनेटर में जो माइनस वन था उसको हमने अंदर ब्रैकेट में मल्टीप्लाई कर दिया, अंदर ले गए मतलब ब्रैकेट के, तो इनका भी साइन चेंज हो जाएगा, तो साइन जो है वो पॉजिटिव हो जाएगा और कॉस जो है वो नेगेटिव हो जाएगा। तो अभी हम क्या करेंगे, सारे का जो डिनोमिनेटर्स हैं उनका एलसीएम लेंगे। तो साइन माइनस कॉस तो देखो दोनों में आ रहा है, तो वो तो एक तरह से कॉमन ही हो गया। तो साइन माइनस कॉस आ गया एक तो डिनोमिनेटर में, एक इसमें से साइन आ जाएगा और इसमें से कॉस आ जाएगा। तो अभी ये डिनोमिनेटर बनाने के लिए ये वाली जो टर्म है इसको हमें किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, साइन से, क्योंकि इसमें साइन नहीं है। तो ऑब्वियसली ऊपर भी साइन से ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर को सेम को सेम चीज़ से ही मल्टीप्लाई करना होता है। तो साइन स्क्वायर को साइन से करोगे तो वो साइन का क्यूब हो जाएगा, और माइनस में ऐसे ही इस वाली टर्म को सारी को ये बनाने के लिए सारी नीचे वाली तो कॉस से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, कॉस स्क्वायर को कॉस से करोगे तो कॉस का क्यूब। अभी हम आइडेंटिटी यूज़ करेंगे A cube minus B cube की, जो कि क्या होती है, पहली ब्रैकेट में ए माइनस बी होता है, तो साइन माइनस कॉस हो गया, ए माइनस बी बन गया ये। फिर जो दूसरी ब्रैकेट होती है उसमें, उसमें क्या होता है, ए का स्क्वायर पहले प्लस में बी का स्क्वायर जो कि कॉस स्क्वायर हो जाएगा, प्लस में होता है ए बी जो कि हो जाएगा साइन मल्टीप्लाई कॉस, मतलब sine theta cos theta. Denominator में सारा एज it is.
Sine theta cos theta bracket में sine theta minus cos theta. Identity जो हमने यूज़ की है यहाँ पे वो कौन सी की है, ए का क्यूब माइनस बी का क्यूब इज इक्वल टू पहली ब्रैकेट में ए माइनस बी होता है और दूसरी ब्रैकेट में ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस में होता है ए बी। ये वाली आइडेंटिटी हमने यूज़ की है यहाँ पे। तो अभी ये sine minus cos, sine minus cos ये तो हो गए कैंसिल। अभी डिनोमिनेट जो न्यूमिनेटर है उसमें हमारे पास ये साइन का स्क्वायर कॉस का स्क्वायर, साइन का स्क्वायर कॉस का स्क्वायर आपको पता है कि वन होता है और आगे वाला जो साइन इंटू कॉस है वो एज इट इज आ जाएगा। तो sine square plus cos square की जगह पे आगे हमारे पास वन और वो साइन थीटा कॉस थीटा जो था वो एज इट इज, और डिनोमिनेटर में हमारे पास कैंसिल होने के बाद क्या बचा, साइन थीटा कॉस थीटा। आप देख भी सकते हो एक बार, उसमें ये साइन इंटू कॉस हमारे पास बचा था ये वाला। तो अभी हम क्या करेंगे, ये जो नीचे डिनोमिनेटर में साइन माइनस कॉस है हमारे पास उसको क्या करेंगे, उसको दोनों के नीचे बारी बारी लगा देंगे। पहले हम क्या करेंगे, वन के नीचे लगाएंगे, वन के नीचे साइन इंटू कॉस, फिर ऐसी ये वाला प्लस का साइन, फिर वो जो साइन इंटू कॉस है उसके नीचे भी क्या आ जाएगा, साइन इंटू कॉस ही आ जाएगा, क्योंकि डिनोमिनेटर में एक ही टर्म है, न्यूमिनेटर में दो है, तो वो दोनों को बारी बारी डिवाइड करेगा। तो अभी इसको अगर आप ध्यान से देखोगे, वन बाय साइन वो क्या होता है, कोसेक, फिर क्या है वन बाय कॉस वो क्या होता है, सेक थीटा या सीकेंट थीटा। ये हमारा सारा कैंसिल हो गया, तो इसमें क्या बचा वन, और यही हमारी इसकी राइट हैंड साइड भी है, मतलब इसी के इक्वली हमने प्रूव करना था। तो जो left hand side and right hand side है हमारी वो दोनों आ गई इक्वल। हेंस जो हमने वेरीफाई करना था या प्रूव करना था वो प्रूव हो गया है या वेरीफाई हो गया है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको समझ में आया, तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you for watching the video.